हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल Electrical Wings में। मैं हूं आपका दोस्त हरेश और आज के सेशन में हम सीखने वाले हैं Metal Halide lamps के बारे में, जिसको HID LAMPS भी कहा जाता है। सो HID का मीनिंग होता है हाई इंटेंसिटी डिस्चार्ज लैंप्स, जो कि गैस डिस्चार्ज के प्रिंसिपल पे फंक्शन करता है। सो गैस डिस्चार्ज का प्रिंसिपल जो है वो हम प्रीवियस सेशन में ऑलरेडी सीख चुके हैं, आप जाके रिफर कर सकते हैं। ओके, सो यहाँ पे मैंने डिफरेंट डिफरेंट रेटिंग के Metal Halide lamps लिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। सो ये लैंप है 70 वॉट रेटिंग का, ये है 150 वॉट का, ये है 250 वॉट का एंड ये है 400 वॉट का Metal Halide lamp. Okay, so अब ये जो Metal Halide lamp है उसका Construction कैसा होता है, उसके अंदर कौन से कौन से कंपोनेंट का इस्तेमाल किया जाता है उसको बनाने के लिए। सो, यहाँ पे हम देखेंगे इसके अंदर दो कैटेगरी के Metal Halide lamp होते हैं, जिसके अंदर स्टार्टिंग इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल किया जाता है और एक होता है जिसके अंदर स्टार्टिंग इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल नहीं किया जाता। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो 250 वोट का Metal Halide lamp है इसके अंदर कोई भी रजिस्टर आपको नहीं दिख रहा है। सो, इसके अंदर स्टार्टिंग रजिस्टर का इस्तेमाल नहीं किया गया है। ओके, और ये जो आप 400 वोट का जो लैंप देख रहे हैं इसके अंदर आप ये रजिस्टर देख पा रहे होंगे। सो इसके अंदर स्टार्टिंग रजिस्टर इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल किया गया है। सो यहाँ पे हम इसका Construction सीखेंगे कि किस तरह का होता है। Construction मैंने यहाँ पे पेपर पे ड्रॉ कर लिया है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अंदर मेनली जो आर्क जनरेट होता है वो इस गैस डिस्चार्ज ट्यूब के अंदर होता है। सो, यहाँ पे हम देखेंगे कि उसके अंदर कौन से कौन से कंपोनेंट का इस्तेमाल किया जाता है। सो, ये जो हमारा गैस डिस्चार्ज ट्यूब है उसके अंदर दो इलेक्ट्रोड मेनली होते हैं जिसको मेन इलेक्ट्रोड्स कहा जाता है। और ये ये जो बड़ा वाला लैंप है इसके अंदर थ्री इलेक्ट्रोड्स रहते हैं जिसके अंदर एडिशनली रजिस्टर जो कि स्टार्टिंग के लिए होता है उसका इस्तेमाल किया जाता है। सो, यहाँ पे मैंने थ्री इलेक्ट्रोड्स वाला जो लैंप है यानी कि जो इसमें स्टार्टिंग रजिस्टर का इस्तेमाल किया जाता है उसका मैंने Construction लिया हुआ है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके अंदर मेन इलेक्ट्रोड है one and two number and ये जो थर्ड वाला है इसको स्टार्टिंग रजिस्टर इलेक्ट्रोड कहते हैं। सो, अभी इसके अंदर एडिशनल कंपोनेंट कौन से कौन से होते हैं? सो, ये जो आप देख रहे हैं, ओके, ये जो आपको दिख रहा है ये टिप जैसा, इसको निपल या टिप कहते हैं गैस डिस्चार्ज ट्यूब का। इसी निपल के थ्रू इसके अंदर गैसेस फिल किए जाते हैं। सो, इसके अंदर कौन से कौन से गैसेस फिलअप रहते हैं? इसके अंदर argon gas, mercury gas as well as different different metal halides इसके अंदर ऐड किए जाते हैं। ओके, सो इसके अंदर जो दो इलेक्ट्रोड्स हैं जो कि टंगस्टन के बने होते हैं, जो कि हाई टेम्परेचर को विथस्टैंड करने के लिए बने होते हैं। सो टंगस्टन के ये जो इलेक्ट्रोड्स होते हैं वो थोरियम कोटेड रहते हैं ताकि वो हाई टेम्परेचर को विथस्टैंड कर सके। ठीक है, अभी ये जो आप गैस डिस्चार्ज ट्यूब देख रहे हैं वो क्वार्ट्ज, फ्यूज्ड क्वार्ट्ज ग्लास का बना हुआ रहता है, जो कि 2000 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर विथस्टैंड कर सकता है। ओके, अभी ये आप दोनों साइड पे ये जो सील देख रहे हैं इसको पिंच टाइप सील कहा जाता है। इसके अंदर ये जो मटेरियल इस्तेमाल होता है, ओके, उसको जो है वो मोलिब्डेनम केमिकल एलिमेंट कहते हैं, जो कि हाई टेम्परेचर विथस्टैंड कर सकता है। अभी क्या होता है कि मोलिब्डेनम का इस्तेमाल करने का मेन रीजन ये है कि ये जो आप पिंच सील देख रहे हैं, ओके, वो जो है वो हाई टेम्परेचर पे जब ये आर्क ट्यूब ऑपरेट करता है तब वो एक्सपांड नहीं होना चाहिए। ओके, अगर वो एक्सपांड होगा तो उसकी वजह से उसके अंदर क्रैक्स आ सकते हैं। सो ये जो मोलिब्डेनम जो एलिमेंट है वो हाई टेम्परेचर विथस्टैंड कर सकता है और हाई टेम्परेचर पे वो ना ही एक्सपांड होता है ना ही कॉन्ट्रैक्ट होता है। ओके, सो उसकी मोलिब्डेनम को यूज़ करने से क्या होता है कि अपना ये जो ग्लास का जो डिस्चार्ज ट्यूब है वो मेंटेन रहता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों साइड पे वाइट तरह का कोटिंग किया गया है। सो ये जो दोनों कोटिंग है उसको आ, कहते हैं zirconium silicate. So zirconium silicate material का दोनों साइड पे, दोनों एंड पे कोटिंग किया हुआ रहता है, जो कि हीट को रिफ्लेक्ट करते हैं। सो, इसके मेन एलिमेंट हो गए दोनों इलेक्ट्रोड जो कि थोरियम कोटेड रहते हैं। ये थर्ड इलेक्ट्रोड जो कि स्टार्टिंग रजिस्टर यानी कि स्टार्टिंग इलेक्ट्रोड की तरह इस्तेमाल होता है। इसके अंदर गैसेस हो गए argon, mercury and metal halides. So metal halides के अंदर मेन कंपोनेंट जो कि यूज किया जाता है वो होता है sodium iodide. Okay, so sodium iodide जो है वो एक वाइट पाउडर की तरह रहता है जो कि प्योर वाइट लाइट प्रोड्यूस करने का काम करता है। ठीक है, सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो अपना डिस्चार्ज ट्यूब है उसके ऊपर एक ये मेन ग्लास बना हुआ है। ओके, सो इस ग्लास को कहते हैं बोरोसिलिकेट ग्लास। ये जो ग्लास है वो क्या काम करता है कि अंदर का जो ये गैस डिस्चार्ज ट्यूब है उसको प्रोटेक्ट भी करता है और उसके अंदर से जो अल्ट्रा वायलेट किरणें जो प्रोड्यूस होती हैं उसको आ, बाहर आने से भी रोकता है, ठीक है। सो, इसका मेन फंक्शन हो गया अंदर की ट्यूब को प्रोटेक्ट करना एंड अल्ट्रावायलेट रेज को बाहर आने से रोकना, ठीक है। यहाँ पे आप ये एक रिंग देख रहे होंगे, इसको गेटर रिंग कहा जाता है। सो ये जो गेटर रिंग है वो क्या करता है कि ये जो दोनों ट्यूब है उसके बीच में वैक्यूम मेंटेन करने का काम करता है। जो भी कोई गैसेस है जो कि इस छोटी सी आर्क ट्यूब से एस्केप होती है उसको ये एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। सो इसको गेटर रिंग कहा जाता है। सो यहाँ पे इसका कंस्ट्रक्शन जो है कंप्लीट होता है। सो अभी हम देखेंगे कि ये जो हमारा लैंप है वो ऑपरेट कैसे करता है। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टार्टिंग में जब हम इसको 230 वोल्ट सप्लाई देते हैं उस टाइम पे क्या होता है कि ये जो हमारा इलेक्ट्रोड है और ये जो हमारा स्टार्टिंग इलेक्ट्रोड है इसके बीच में यहाँ पे आर्गोन गैस रहती है। सो आर्गोन गैस जो है वो 230 वोल्ट के ऊपर आयोनाइज हो जाती है और यहाँ से धीरे धीरे करंट स्टार्ट हो जाता है फ्लो करना। सो करंट जो है वो यहाँ से लेके इस तरह से इस तरह से फ्लो होने लगता है। सो जब यहाँ पे करंट फ्लो होने लगा उस टाइम पे क्या होगा कि ये जो हमारा ट्यूब है उसके अंदर टेम्परेचर बढ़ता है और प्रेशर भी धीरे धीरे बिल्डअप होने लगता है। ओके, उसकी वजह से क्या होता है कि हमारा इसके अंदर जो मर्क्यूरी रहता है वो वेपराइज होने लगता है। ओके, सो मर्क्यूरी वेपराइज होता है एज वेल एज क्या होता है कि इसके अंदर जो हमारा मेटल हेलाइड सॉल्ट्स जो है यानी कि सोडियम आयोडाइड जो है वो भी वेपराइज होने लगता है और जो है वो आर्क मेंटेन करता है दोनों मेन इलेक्ट्रोड के बीच में। सो, जब फुल्ली गैस जो है वो आयोनाइज हो जाएगा उस टाइम पे मेन इलेक्ट्रोड वन टू टू जो है वो आर्क मेंटेन हो जाएगा। ओके, और करंट का फ्लो जो है जो कि पहले स्टार्टिंग रजिस्टर से होके जाता था वो डाइवर्ट हो जाएगा यहाँ से लेके इस तरह। ओके, सो करंट जो है वो डाइवर्ट हो जाएगा स्टार्टिंग रजिस्टर से फ्लो होने के बदले मेन ट्यूब से फ्लो होने लगेगा। सो, अभी ये जो हमारा आर्क जो यहाँ पे कंटिन्यूअसली मेंटेन रहता है, ओके, सो आर्क का जो इम्पीडेंस होता है वो नेगेटिव रेजिस्टेंस टाइप का रहता है। सो, जैसे जैसे इसके अंदर आर्क मेंटेन होगा उसका जो इम्पीडेंस है ओके वो ड्रॉप होने लगेगा। सो, इसके अंदर इम्पीडेंस ड्रॉप होगा तो करंट जो है वो एक्सेस यानी कि बहुत बढ़ जाएगा। सो, करंट को लिमिट करने के लिए यहाँ पे बैलास्ट का इस्तेमाल किया जाता है ताकि एक्सेस अमाउंट ऑफ करंट जो है वो इस ट्यूब में से फ्लो ना होने लगे और इस ट्यूब को रप्चर ना कर दे। ओके, सो स्टार्टिंग में स्टार्टिंग रजिस्टर से करंट फ्लो होता है और जैसे ही आर्क जो है वो दोनों इलेक्ट्रोड के बीच में मेंटेन हो जाता है हमारा करंट का फ्लो जो है वो मेन ट्यूब में से पास होने लगता है। सो, इस तरह से हमारा मेटल हेलाइड लैंप जो है वो फंक्शन करता है। अभी इसका मेन जो प्रिंसिपल है वो गैस डिस्चार्ज है जो कि हम प्रीवियस सेशन में सीख चुके हैं। अगर आपको डिटेल में सीखना है देन आप प्रीवियस वीडियो को रिफर कर सकते हैं।